अगर कभी कुछ लाइट, चटपटा और बहुत tasty खाना हो तो सबसे पहले पोहे की याद आ ही जाती है। और MP के पोहे की तो बात ही कुछ और है, खास तौर पे jabalpur के या इंदौर के पोहे की। तो आइए आज हम बना रहे हैं jabalpur स्टाइल का poha. इसको बनाने के लिए हमने लिया है एक पाव मोटा वाला टाटा संपन्न का थिक poha, मोटा वाला poha, और इसे खुले पानी में दो तीन दफ़ा अच्छे से धो के सारा गंदा पानी इसका निकाल के और इसे भिगो के एक साइड पे रख देना है और फिर उसके बाद बाकी तैयारी करनी है। बीच बीच में पानी का छींटा मार लेना है ताकि poha अच्छे से फूल जाए। अब एक थोड़े बड़े साइज़ की कढ़ाई ले लें, उसमें दो तीन टेबलस्पून तेल डाल के जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो एक चम्मच राई डालकर या सरसों के दाने डालकर उन्हें अच्छे से पटपटाने दीजिए। जब राई पटपटा जाए तो उसमें साथ ही डाल दीजिए थोड़ा सा कढ़ी पत्ता और उसके बाद साथ में ही डाल दीजिए आधा कप बारीक कटे हुए आलू और आलूओं को थोड़ा सा स्टर फ्राई कर लें हल्का सा सुनहरा होने तक। और उसके बाद आधा कप ही बारीक कटे हुए डाल दीजिए प्याज। अब प्याज़ों को भी आलूओं के साथ तब तक स्टर फ्राई करें जब तक प्याज थोड़े से पक ना जाए, मतलब हल्के से सॉफ्ट हो जाने चाहिए और पूरे कच्चापन इनका निकल जाना चाहिए। और अब इस स्टेज पे आप डालेंगे आधा कप बॉइल्ड मटर लिए हमने। अगर आप कच्चे मटर डालें तो थोड़ा सा जल्दी डाल के और उन्हें कुछ देर ढक के पका लें, लेकिन क्योंकि हमने बॉइल्ड पीस यूज़ किए हैं तो हम उन्हें स्टर फ्राई करके ही पका रहे हैं। अब इन सब्जियों को तब तक स्टर फ्राई करके पकाएँ जब तक आलू और मटर जो है पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएँ और गल जाएँ। उसके बाद हम कुछ सिंपल मसाले डालते हैं इसमें। नमक स्वादानुसार, आधा चम्मच हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च, या लाल मिर्च आप अपने स्वादानुसार फिर से डाल सकते हैं। और हल्दी का कच्चापन दूर करने के लिए और मसाले थोड़े से पकाने के लिए इन्हें फिर से हमने स्टर फ्राई कर लिया है। अब गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दें और अब इस स्टेज पे हम डालेंगे साइड में जो हमने poha भिगो के रखा हुआ था वो सारा का सारा poha डाल के उसे खूब अच्छे से ऊपर नीचे पलटते हुए टॉस करते हुए हम अच्छे अच्छी तरह से सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे और उसमें बहुत ही प्यारा सा लेमन कलर भी आ जाएगा। और इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद कुछ देर के लिए ढक देंगे ताकि अपनी ही स्टीम में जो है पोहे का एक एक दाना अच्छे से कुक हो जाए। और अब ये सारा का सारा प्रोसेस हमारा स्लो फ्लेम पर ही चलेगा। तो अब पाँच सात मिनट के बाद उसको खोल के ढक्कन को, उसके बाद फिर से एक बार पोहे को ऊपर नीचे टॉस कर लीजिए। और इसके बाद जो है पोहे को बहुत ही tasty और जूसी बनाने के लिए एक चम्मच जो है ये हमारा सीक्रेट है, एक चम्मच चीनी डाल दीजिए और उसके बाद फिर से उसको मिक्स करने के बाद थोड़ा सा ढक दीजिए ताकि चीनी पूरा जो है एक एक दाने में अच्छे से रस जाए और इसका पता भी नहीं चलेगा क्योंकि बहुत ही थोड़ी सी चीनी हमने डाली है।
वैसे चीनी डालना ऑप्शनल है। और एक मज़े की बात बताऊं, ये जो पूरा का पूरा video है ना, ये मेरी छोटी बहन Sangeeta Manocha ने अपने घर में शूट करके मुझे भेजा है, क्योंकि हमारी पूरी फैमिली में सबसे ज़्यादा tasty poha वही बनाती है। और इस पोहे में एक दो और भी सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स हैं जो दिखाई नहीं दे रहे हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ। जब हरा धनिया डाल रही हैं तो इसमें साथ में एक चुटकी पिसी हुई सौंफ भी डाली है और एक बारीक बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी है उसमें, और ये दोनों चीज़ें बहुत ही बेहतरीन फ्लेवर देती हैं। अब पूरा जो है इसमें ये धनिया अच्छे से मिक्स करके टॉस करके ये लीजिए, बेहतरीन, बहुत ही फ्लेवरफुल और बहुत ही स्वादों से भरा हुआ poha आपका बिल्कुल रेडी है। अब इसे एक सुंदर से डोंगे में निकाल के थोड़ी सी तली हुई मूंगफली और हल्का सा नींबू का रस पूरा स्प्रिंकल करके सर्व कीजिए, खाइए और खिलाइए। और अगर video पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ये recipe शेयर कीजिए। Thank you.